नमस्कार, मैं हूँ आपका दोस्त Vijay Vidrohi। आप मुझसे जुड़ चुके हैं, इसके लिए आप सबका तहे दिल से शुक्रिया। और अगले आठ दस मिनट में आपसे जुड़े रहने की कोशिश करूँगा। तो Maharashtra में स्थिति ये आ गई है कि वहाँ पर पत्रकारों तक ने अपनी अपनी जाति के आधार पर व्हाट्सएप ग्रुप बना लिए। Maharashtra में स्थिति ऐसी आ गई है कि मराठवाड़ा में मराठी ऑटो चालक गैर मराठी सवारियों को ढोने से इनकार कर रहे हैं। ये कहना है Maharashtra की राजनीति को नजदीक से समझने वाले वरिष्ठ लेखक, चिंतक, पत्रकार गिरीश कुबेर का, जिनका लेख इंडियन एक्सप्रेस में छपा है। बताया गया है लेख में कि ना तो BJP के काम संग आएगा, ना लड़की बहना योजना eknathshinde को दोबारा मुख्यमंत्री बनाने में कामयाब होगी, ना एक लाख करोड़ की रेवड़ियाँ ही सेवा कर पाएँगी। इसी तरह ना sharadpawar का अनुभव काम आएगा, ना uddhavthackeray की मराठी अस्मिता का जादू चलेगा और ना ही महाविकास अघाड़ी का मजबूत गठबंधन महाविकास अघाड़ी को सत्ता में ला पाएगा। तो फिर सत्ता में क्या लाएगा? ये जो छह सात कारण बताए ये अपनी जगह चलेंगे, लेकिन मेन कारण क्या होगा? सबसे बड़ा Maharashtra की राजनीति का चुनाव का विजय फैक्टर क्या होगा? तो कुल मिलाकर सबसे बड़ा विजय फैक्टर होने वाला है सोशल इंजीनियरिंग। जो गठबंधन जितनी ज्यादा जातियों को, जितने ज्यादा समुदायों को, जितनी ज्यादा कम्युनिटीज को अपने काबू में ले लेगा, वो चुनाव जीतने के उतने करीब पहुँच जाएगा। अब कहानी ये बताई गई है कि devendrafadnavis ने 2019 के विधानसभा चुनाव से पहले एक मास्टर स्ट्रोक खेला कि मराठों को आरक्षण दे देते हैं, कि एक ब्राह्मण मुख्यमंत्री मराठों को आरक्षण दे रहा है तो मराठे जुड़ जाएँगे BJP के साथ। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उनके इस महत्वाकांक्षा पर पानी फेर दिया जब उन्होंने आरक्षण पर रोक लगा दी। फडणवीस के हाथ कुछ नहीं लगा। उल्टे अब मराठों में आरक्षण रिजर्वेशन पाने की जो अकुलाहट थी और ज्यादा बढ़ गई, उनका आंदोलन और तेज हो गया। वो ओबीसी में आरक्षण चाह रहे थे, ऐसे में मराठों से ज्यादा ओबीसी Maharashtra में है जो लामबंद होते चले गए और devendrafadnavis को लगा कि ये भी उनके हक में ही जा रहा है। लेकिन कालांतर में क्या हुआ, दो बड़े मराठे नेता ajitpawar और eknathshinde, एक चीफ मिनिस्टर बन गए, एक फडणवीस की तरह डिप्टी चीफ मिनिस्टर बन गए। ये मराठा आंदोलन का साथ देने लगे। उधर devendrafadnavis को लगा कि अब आरक्षण की आग भी जलती रहे, किसी फैसले पर भी नहीं पहुंचा जाए, सबके हाथ में एक एक मिश्री डालते रहे और chunav जीत जाए, ये कहानी चल जाएगी। लेकिन ओबीसी भी नाराज हो गए और मराठे भी नाराज हो गए। किससे? महायुति से, यानी eknathshinde, ajitpawar और devendrafadnavis की तिगड़ी से ओबीसी भी नाराज हो गए और मराठे भी नाराज हो गए। ना खुदा ही मिला ना विसाले सनम। मराठों ने ओबीसी में आरक्षण मांगा तो धनगर जो भेड़ पालक समुदाय है वो चौकस हो गया, उसने भी आरक्षण के हक में अपना आंदोलन तेज कर दिया। अब महायुति सरकार ने क्या किया, जिसने आरक्षण मांगा दे दिया, धनगरों को भी आरक्षण दे दिया। ऐसे में और समुदायों में अकुलाहट बढ़ती गई, सबको लगा कि आरक्षण सबको मिल रहा है, हम क्यों वंचित रह रहे हैं। तो सरकार ने क्या किया, चलो सबको खुश कर देते हैं। तो ऐसे सत्रह समुदायों को उन्होंने एक अलग इंडिपेंडेंट कॉरपोरेशन के रूप में स्थापित कर दिया और पचास-पचास करोड़ की सीड मनी दे दी। तो ये इंडिपेंडेंट ऑटोनोमस कॉरपोरेशन बन गए, जिसमें हिंदू खटीकों का भी हो गया और इसमें अन्य समुदायों का, छोटी-छोटी जो जातियां हैं उनका भी हो गया। और इस तरह के इस समय सत्रह समुदाय ऐसे चल रहे हैं। ऐसे में गिरीश कुबेर कह रहे हैं कि इस तरह जाति का प्रभुत्व छाता जा रहा है, सोशल इंजीनियरिंग छाती जा रही है। वैसे एक वक्त था जब BJP जातियों का गणित खेलती थी तो उसको सोशल इंजीनियरिंग करार दिया जाता था, और समाजवादी पार्टी या मायावती या लालू या congress यही काम करती है तो उसको जातिवादी राजनीति कहा जाता है। अब यह भेद मिट गया है। ऐसे में कुल मिलाकर कहानी यह है कि जिसके साथ जितने समुदाय जुड़ जाएंगे उसके chunav जीतने की संभावना और ज्यादा बढ़ जाएगी। अब BJP के लिए यहां दिक्कत क्या आती है? BJP के लिए सबसे बड़ी दिक्कत आती है कि उन दलितों और मुसलमान वोटों का क्या करें जो लोकसभा chunav के समय महाविकास अघाड़ी के पास चले गए थे और वो लौटते हुए भी दिखाई नहीं दे रहे। मुसलमान तो नहीं लौटेंगे, पहले भी नहीं थे BJP के साथ। तो इसके लिए दो काम किए गए। eknathshinde सरकार ने मौलवियों का जो स्टाइपेंड या तनख्वाह है वो बढ़ा दी। जो मदरसों के लिए जो काम करते हैं, जिनको छह हज़ार मिलता था उनको दस हज़ार कर दिया गया, जिनको आठ हज़ार मिलता था अठारह हज़ार रुपया उनको महीने का वेतन बढ़ा दिया गया। ये सोच के कि करीब ग्यारह बारह परसेंट मुस्लिम आबादी है वो फायदे में रहेगी।
अब 88-89 परसेंट हिंदू हैं, ग्यारह, साढ़े ग्यारह परसेंट मुसलमान हैं। तो ऐसे में BJP का हिंदू मुसलमान करने का कार्ड भी पूरी तरह से कामयाब नहीं हो सकता। तो आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने सोचा कि चलिए दशहरा के जो विजयदशमी पर उनका भाषण है उसके जरिए वो हिंदुओं को अप्रोच करते हैं, दलितों को अप्रोच करते हैं। तो उन्होंने आरएसएस के कार्यकर्ताओं से आह्वान किया कि उनको दलितों के पास जाना चाहिए, उनके बैठकर उनके मनमुटाव दूर करने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि चुनाव तो संघ लड़ेगा, BJP तो साइड में रहेगी, कमान तो आरएसएस संभालेगा। तो ऐसे में मोहन भागवत उम्मीद कर रहे हैं कि कम से कम दलित उनके पास आ जाएंगे, मुसलमानों को कुछ थोड़ी सी मलाई दे दी गई है। प्रकाश अंबेडकर 10 मुसलमान कैंडिडेट खड़े कर चुके हैं, ओवैसी साहब कुछ जगह और मुसलमान खड़े कर देंगे तो मुस्लिम वोटों का बंटवारा हो जाएगा। और दूसरा जो गैर मुसलमान गैर दलित जो बाकी बचे लोग हैं, जिसमें ओबीसी हैं, मराठे हैं, सवर्ण जातियां हैं, उनमें समुदाय ज्यादा से ज्यादा अपनी तरफ लाने की कोशिश में दोनों धड़े लग गए हैं। महाविकास आघाड़ी भी इसमें शामिल है। महायुति की तो पूरी व्यूह रचना चुनाव की इसी के आसपास घूम रही है। कौन कितना कामयाब होता है ये हम 23 नवंबर से पहले शायद अंदाज नहीं लगा पाए। शुक्रिया मेरा ये वीडियो देखने के लिए। पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। शुक्रिया।